अस्सलामुअलैकुम। cs604 की assignment 3, total marks जो है इसके 15 हैं, 29 जो है इसकी लास्ट डेट है। इंस्ट्रक्शन को आपने रीड आउट कर लेना है ख़ुद ही, और फॉर्मेट आपको पता है कौन सा है जिसमें आपने असाइनमेंट को सबमिट करना है। तो ऑब्जेक्टिव इसके 3 दिए हुए हैं, रिसोर्सेज एलोकेशन ग्राफ है, डेडलॉक करेक्टर, करेक्टराइजेशन है और डेडलॉक हैंडलिंग है। नोट भी आपने रीड आउट कर लेना है थोड़ा बहुत। हमारा पहला क्वेश्चन जो है इसके 3 पार्ट हैं, एक ही क्वेश्चन है। तो इसमें हमें कुछ रिसोर्सेस दिए गए हैं, नंबर ऑफ रिसोर्सेस टाइप्स हैं, इंस्टेंस हैं, जैसे P is equal to P one, P two, P three, P four, R जो है वो R one, R two, R three, R four और ई जो है वो इन दोनों का प्रोडक्ट है। तो इसके थ्रू हमने जो रिसोर्सेस हैं, रिसोर्सेस इंस्टेंस, ये फाइंड आउट करके देना है इसको। और तीन टोटल इसके जो हैं वो पार्ट्स हैं फर्स्ट क्वेश्चन के। तो पहले पार्ट में जो है हमने इसको जस्ट इसका डायग्राम जो है वो बना के देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं one instance of resources type R one, two instance of resources type R two. तो ये हमें इंस्टेंस दिए गए हैं। इस तरह इसको प्रोसेस स्टेट जो है वो इसकी है P, process P one is holding an instance of resources R two and is waiting for an instance of resources R one. तो ये सारा रीड आउट कर लेना है। तो इसके थ्रू हमने फाइंड आउट करके देना है, एक ग्राफ बनाना है हमने, जो फर्स्ट हमारा पार्ट है इसका। तो उसमें हमें डायग्राम बना के देना है इन सारों का कि ये सारे जो प्रोसेस स्टेट हैं किस तरह ये वर्क हो रहा है, यानी होल्डिंग किस तरह हो रही है, वेटिंग किस तरह हो रही है, इसके ऊपर हमने इसका जो है वो ग्राफ जो है वो सेट करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। फर्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। इस तरह का कुछ डायग्राम आपने बनाना है। तो इसमें आपने जस्ट बताना है कि पी वन जो है वो वेटिंग में है आर वन की, और आर वन जो है वो होल्ड कर रहा है पी टू को। इसी तरह are to जो है वो होल्ड कर रहा है पी वन को और पी टू को भी होल्ड कर रहा है। फिर पी टू जो है वो आर थ्री को होल्ड कर रहा है, जबकि आर थ्री जो है वो पी सॉरी पी टू जो है वो आर थ्री की वेटिंग में है, जबकि आर थ्री जो है वो पी थ्री को होल्ड कर रहा है। फिर इसी तरह पी थ्री जो है वो आर फोर को होल्ड कर रहा है, वेटिंग में है उसकी, और आर फोर जो है वो पी फोर को होल्ड कर रहा है। तो इस तरह आपने सारा बना के देना है। फिर एलोकेशन मैट्रिक्स है इसका पार्ट बी जो है, इसमें हमने जस्ट इसकी बतानी है कि होल्डिंग और जो वेटिंग हो रही है वो पी वन प्रोसेस जो एलोकेशन है हमारी वो किस तरह हो रही है। तो प्रोसेस हमारे पास P one, P two, P three, P four है। तो इसमें जो पी वन है वो आर वन को क्या कर रहा है, वेटिंग कर रहा है। तो वेटिंग का जहाँ भी ऑप्शन आएगा वहाँ पे लगेगा ज़ीरो। यहाँ पे देख सकते हैं पी वन जो है वो आर वन की वेटिंग में है। जहाँ पे होल्डिंग का ऑप्शन आएगा वहाँ पे वन लगेगा। तो पी वन जो है वो यहाँ पे देखें are to की वेटिंग होल्डिंग कर रहा है पी टू को, पी वन जो है are to को होल्डिंग कर रहा है, तो यहाँ पे इसको हम वन शो करेंगे। तो यहाँ जो भी होल्डिंग का प्रोसेस हो रहा होगा वहाँ पे आपने वन पुट कर देना है, और बाकी जहाँ पे वेटिंग का प्रोसेस हो रहा होगा प्रोसेस हो, होगा वहाँ पे आपने ज़ीरो पुट करना है। तो ये हमारा जो पार्ट बी है इसको, इसका आपने इस तरह का टेबल बनाना है। फिर नेक्स्ट जो है हमारा जो इसका पार्ट सी है उसमें भी आपने कुछ इस तरह का शो करना है कि यहाँ पे जो अब यहाँ पे आप देखें अगर पी थ्री जो है, पी थ्री और आर फोर को वो क्या कर रहा है, होल्ड कर रहा है, ठीक है। पी थ्री जो है वो आर फोर को होल्डिंग कर रहा है, तो यहाँ पे उसकी वैल्यू वन आएगी। इसी तरह पी फोर जो है वो उसका भी इसी तरह ही आएगा। फिर नेक्स्ट जो है हमारे पास सी पार्ट जो है हमारा, इसमें अगर आ जाएँ तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस ये हैं कि अब यहाँ पे जो वेटिंग का प्रोसेस हो रहा होगा वहाँ पे आपने वन पुट करना है, और जो होल्डिंग का प्रोसेस होगा उसमें आपने ज़ीरो पुट करना है। यहाँ पे आप देखें अब अगर तो ये वाला प्रोसेस जो हो रहा है यहाँ पे P one to R one जो है वो वेटिंग का प्रोसेस हो रहा है, तो यहाँ पे वन पुट कर दिया हमने। बाकी सारे होल्डिंग में प्रोसेस जा रहे हैं तो वो ज़ीरो हो गए। तो इस तरह आपने ये टेबल भी अपना जो है वो बना लेना है। तो थोड़ी बहुत मुश्किल है, इतनी मुश्किल नहीं है, आप कर लेंगे उम्मीद है। तो मज़ीद इसके ऊपर कुछ डिस्कस करने का फ़ायदा नहीं है मेरे ख़्याल में, तो आप खुद ही अंडरस्टैंड कर लेंगे इसको। तो यही हमारा सोल्यूशन है, इसके तीन पार्ट थे। तो इसका सोल्यूशन जो है वो हम डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, तो वहाँ से जाके आप इसका सोल्यूशन जो है वो डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो हम आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं ताकि आपको आसानी हो। तो चैनल को मस्ट सब्सक्राइब किया करें ताकि जो भी असाइनमेंट वगैरह या जीडीबी वगैरह जो भी सोल्यूशन बनाया जाए उसकी फ़ाइल भी आपको साथ साथ प्रोवाइड होती रहे। अब ये नहीं है कि मैं उसके ऊपर रिक्वेस्ट लगा दूं फिर आप मुझे ईमेल करें तो मैं फिर आपको जो है वो आपको ईमेल एक्सेप्ट करूं और फिर आपको solution file सेंड करूं। तो मेरे ख्याल में मैं आपको File जो है वो ऐसे ही प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आप आसानी से डाउनलोड कर लें। तो चैनल को मस्ट सब्सक्राइब किया करें। अल्लाह हाफिज़।